हेलो वेलकम दोस्तों, devbhoomi education point पर आपका स्वागत है एक बार फिर से। तो साथियों, अभी इंतजार अब खत्म होने वाला है। साढ़े चार सौ प्रवक्ताओं जो नए चयनित प्रवक्ता है तो इन लोगों को अब नियुक्ति मिलने जा रही है। फाइनली पहली बात तो ये था कि दो महीने, लगभग दो ढाई महीने इनका रिजल्ट जो है देरी से जारी हुआ। जब इनका रिजल्ट जारी हो गया उसके बाद भी अभी 31 मई के बाद दो महीने फिर से हो, हो गए पूरे, अभी तीसरा महीना चल गया और इनकी नियुक्ति नहीं आई थी। तो इन लोगों ने आ, कल जो है धन सिंह रावत जी से, शिक्षा मंत्री जी से मुलाकात भी की और इस भर्ती को, मतलब इस भर्ती में जितने लोग सिलेक्टेड हैं उन लोगों की नियुक्ति जल्दी करने की इन्होंने उनसे मांग की, रिक्वेस्ट भी की थी। तो कहीं ना कहीं ये भर्ती जो प्रवक्ता की भर्ती है 2020 में इसके फॉर्म आ गए थे, तब से दो साल इसको होने जा रहे हैं। और इसी बीच जो है काफ़ी इस भर्ती के बारे में अगर कहें तो फ़िलहाल जो है ऐसी कोई बहुत बड़ी इसमें ऐसी असमानता नहीं देखी गई और साफ़ सुथरे तरीके से अभी तक ये भर्ती चल रही है। और शिक्षा मंत्री जी ने यहाँ पर एक बहुत अच्छा कदम उठाया। कल ही अभ्यर्थियों के सामने जो है शिक्षा निदेशक को बात करके जो है जल्द से जल्दी इसमें नियुक्ति देने की बात की गई और 14 तारीख तक उन्होंने डेट दी थी कि 14 तारीख 14 अगस्त से पहले पहले आप लोगों को नियुक्ति मिल जाएगी। तो इसी मामले में आज बैठक भी हुई, उसमें भी जो है ये बात की गई। समझते पूरी रिपोर्ट को आज जो बैठक हुई उस बैठक में क्या क्या बातें हुई। उत्तराखंड में जो है शिक्षा विभाग से बड़ी खबर है दोस्तों, ये गंभीर बीमारी से ग्रस्त शिक्षकों को शिक्षा मंत्री राहत देने वाले हैं और 15 अगस्त पर नए शिक्षकों की भी तैनाती होने जा रही है। आगामी 15 अगस्त से पहले विभिन्न विषयों के चार सौ उनचास प्रवक्ताओं को तैनाती दी जाएगी। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग से चयनित इन शिक्षकों को पर्वतीय और दुर्गम श्रेणी के स्कूलों में तैनाती दी जाएगी, जिसके निर्देश विभाग के उच्चाधिकारियों को दे दिए गए हैं। गंभीर बीमारियों से पीड़ित शिक्षकों को अनुरोध के आधार पर इच्छित स्थान पर शीघ्र तैनाती के निर्देश भी अधिकारियों को दे दिए गए हैं। शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत ने आज शिक्षा महानिदेशालय देहरादून में विभाग की समीक्षा बैठक ली। बैठक में रावत जी ने राज्य लोक सेवा आयोग से विभिन्न विषयों में चयनित चार सौ उनचास प्रवक्ताओं को आगामी 15 अगस्त से पहले नियुक्ति देने के निर्देश विभागीय अधिकारियों को दे दिए। इन्होंने कहा कि इन शिक्षकों को सूबे के पर्वतीय और दुर्गम श्रेणी के स्कूलों में पाँच साल के लिए तैनाती दी जाएगी, जिससे दुर्गम श्रेणी के स्कूलों में शिक्षकों की जो कमी है वो भी दूर हो जाएगी, साथ ही पठन पाठन भी सुचारू रूप से चल पाएगा। डॉक्टर रावत ने बताया कि सामान्य शाखा के अंतर्गत दुर्गम श्रेणी के स्कूलों में अंग्रेजी विषय के चौंसठ, हिंदी के इक्यासी, संस्कृत के अठारह, भौतिक विज्ञान के छियालीस, रसायन विज्ञान के बयालीस, गणित के छः, जीव विज्ञान के पैंतीस, नागरिक शास्त्र के अड़तीस, अर्थशास्त्र के चौहत्तर, इतिहास के आठ, भूगोल के सत्रह, समाजशास्त्र के छः, कला, मनोविज्ञान एवं कृषि के एक एक शिक्षक की तैनाती की जाएगी। बालिका इंटर कॉलेज में हिंदी विषय की दो, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और अर्थशास्त्र की तीन तीन शिक्षिकाओं को नियुक्ति दी जानी है।
विभागीय मंत्री ने बताया कि ऐसे शिक्षक जो गंभीर रोग से ग्रसित हैं, उन्हें अनुरोध के आधार पर इच्छित स्थानों पर तैनाती दी जाएगी, जिसके निर्देश विभागीय अधिकारियों को दे दिए गए हैं। उन्होंने बताया कि इस व्यवस्था से रोगग्रस्त शिक्षक अपने उपचार के साथ साथ शैक्षणिक कार्य का निर्वहन भी कर सकेंगे। बैठक में महानिदेशक विद्यालय शिक्षा बंशीधर तिवारी, निदेशक माध्यमिक आर के कुंवर, निदेशक सीमेट सीमा जौनसारी, निदेशक प्राथमिक शिक्षा वंदना गर्ब्याल, अपर निदेशक आर के उनियाल, भूपेंद्र नेगी सहित अन्य विभागीय अधिकारी उपस्थित रहे। तो दोस्तों, जैसा कि हमने अभी पूरी रिपोर्ट आपको पढ़ के बता दी है, तो पूरी ये बैठक हुई आज पूरे निदेशालय में, तो वहाँ पर इस पूरी चर्चा को जो है आ, आ, मतलब आ, चर्चा की गई और इसमें ये निर्णय लिया गया कि 15 अगस्त से पहले पहले, ठीक है, ये जारी कर दी जाए इनकी नियुक्ति, जो साढ़े चार सौ लगभग प्रवक्ता यहाँ पर जो है सिलेक्टेड है इस बार। तो दोस्तों, ये कहीं ना कहीं जो है सभी लोगों के लिए, आप लोगों के लिए एक अच्छी उम्मीद है। और जो लोगों का सिलेक्शन इसमें नहीं हुआ है या फिर जो आने वाले एग्ज़ाम के प्रिपरेशन करते हैं, तो उन लोगों के लिए भी ये खुशी की बात है, क्योंकि आने वाले समय में अगर इन लोगों को जल्दी से जल्दी नियुक्ति मिल जाती है तो फिर आने वाले समय में आप जो है गवर्नमेंट पर ये प्रेशर भी कर सकते हैं कि भाई नई वैकेंसी भी निकाली जाए। ठीक है, तो बाकी की प्रक्रियाएं भी, जो बाकी की चीज़ें भी है, वो सुचारू रूप से आगे चलने की एक उम्मीद बन जाती है यहाँ से, अगर इनकी नियुक्ति जल्दी से जल्दी हो जाती है। तो एक अच्छा कदम जो है शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत जी के द्वारा ये उठाया गया है। तो ठीक है, अगर ये हो जाता तो काफ़ी सराहनीय कदम जो है हम इसको कहेंगे। दोस्तों, ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी को। ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए थी, बाकी लोगों तक भी शेयर कर दीजिए दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद, जय हिंद।